आज हम बनाएंगे basant panchami special meethe chawal। इसे zarda चावल भी कहा जाता है। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। वैसे तो हम इसे कभी भी बना के खा सकते हैं, बट basant panchami के मौके पर इसे ख़ास तौर पे बनाया जाता है और Pile chawal बनाना बहुत ही शुभ माना जाता है। meethechawal बनाने के सबसे आसान और सरल विधि आज के वीडियो में हम देखेंगे और चावलों को खिला खिला बनाने के लिए क्या किया जाए इसके सारे टिप्स आज के वीडियो में आपको मिलेंगे, तो आप इसे एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़े रहने के लिए उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें।
हेलो एवरीवन, Desi Food और ट्रैवल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
meethechawal बनाने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे करीब एक बाउल बासमती राइस। इसे दो तीन पानी से धो के हमें अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। चावल को खिला खिला बनाने के लिए सबसे पहले हमें इसे ओपन पैन में बॉईल करना है। तो चावल को पहले मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है और हमने एक बाउल चावल का इस्तेमाल किया है, तो करीब चार से पाँच कटोरी पानी हमें डालना है। चावल की क्वांटिटी से काफ़ी ज़्यादा पानी हमें इसमें डालना है। तो लगभग जितने भी चावल का आप इस्तेमाल करेंगे उससे चार गुना पानी हमें इस्तेमाल करना है। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे चार से पाँच लौंग और दो से तीन इलायची। इलायची को हमें इस तरह से स्प्लिट कर लेना है, तो इससे चावल में बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। और हम इसमें ऐड करेंगे चौथाई चम्मच नमक। बिल्कुल थोड़े से नमक का हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है क्योंकि हम meethechawal बनाने वाले हैं। और साथ ही में हम ऐड करेंगे चुटकी भर के करीब पीला कलर और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हमें गैस का फ्लेम करना है हाई और हाई फ्लेम पे हमें चावल को पकने देना है। देखिए हाई फ्लेम पे चावल बहुत अच्छी तरह से पक रहे हैं और खिले खिले चावल बनाने के लिए हमें इसे इसी तरह से ओपन पैन में बनाना है। और चावल को किस स्टेज तक पकाना है ये भी हम आगे देखेंगे। जब तक चावल पक रहे हैं तब तक हम अनदर तैयारी कर लेते हैं। तो meethechawal बनाने के लिए हमें कुछ ड्राई फ्रूट्स चाहिए। तो इसमें मैं इस्तेमाल कर रही हूँ थोड़े काजू, जिसे मैंने स्प्लिट कर लिया है, और थोड़े बादाम। बादाम को मैंने दो शेप में काटा है, कुछ को मैंने स्प्लिट किया है और कुछ को लॉन्ग शेप में काट लिया है। और थोड़ी सी किशमिश का हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे और साथ ही में थोड़ा सा पिस्ता। आपको जो भी ड्राई फ्रूट पसंद हो आप उसका इस्तेमाल आसानी से कर सकते हैं। और हमें चाहिए एक कटोरी गर्म दूध। लगभग जितने चावल हमने लिए थे बस उतने ही दूध का मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। और थोड़े केसर के धागे हम इसमें डाल के भिगो के रख देंगे, तो बहुत अच्छा सा कलर दूध में केसर का आ जाएगा और स्वाद में भी चावल बहुत अच्छे लगेंगे। तो चलिए अब चावल को चेक कर लेते हैं। लगभग तीन से चार मिनट इसे पकते हुए हो चुके हैं, बट देखिए अभी ये काफ़ी हार्ड है। हमें चावल को सिर्फ फिफ्टी परसेंट पकाना है, इससे ज़्यादा हमें चावल को बिल्कुल नहीं पकाना है वरना चावल गल जाएंगे। तो अभी हमारे चावल काफ़ी कच्चे हैं, तो अभी हम इसे दो से तीन मिनट के लिए और पकने देंगे।
तो लगभग दो से तीन मिनट मैंने चावल को और पका लिया है हाई फ्लेम पे और देखिए अब हमारे चावल 50 परसेंट परफेक्ट पक चुके हैं। बस इसी तरह से हमें पके हुए चावल चाहिए। तो अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे और इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी है वो हमें रिमूव कर देना है। तो चावल को हम चन्नी से एक छान लेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। तो देखिए सारे चावल छान के मैंने प्लेट में निकाल लिए हैं और प्लेट में निकालने के बाद अगर आपको खिले खिले चावल बनाने हैं तो इसे पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए, थोड़े ठंडा होने दीजिए। खिले खिले meethe chawal बनाने के लिए ये स्टेप बहुत ज़रूरी है कि आप चावल को थोड़ा ठंडा कर ले, वरना चावल टूट जाएंगे। तो देखिए केसर भी हमारा भीग के बहुत अच्छी तरह से रेडी हो चुका है। केसर का बहुत हल्का कलर आता है दूध में, इसीलिए हमें पीले कलर का थोड़ा इस्तेमाल करना चाहिए। अब चावल को मीठा बनाने के लिए सबसे पहले गैस पे हम रख देंगे कढ़ाई। कढ़ाई को थोड़ा गर्म कर लेते हैं और भारी तले के कढ़ाई का हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है। लगभग एक चम्मच घी का हम यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे। जब घी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े बादाम। बादाम को पकने में टाइम लगता है तो सबसे पहले हम बादाम ऐड करेंगे और गैस का फ्लेम हमें रखना है लो। घी के साथ में बादाम को रोस्ट कर लेते हैं और बादाम को हल्का सा कलर आ जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे काजू। सारे ड्राई फ्रूट्स हमें सीक्वेंस में डालने हैं। ड्राई फ्रूट्स को हम घी में थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे तो इसका स्वाद कई गुना इंक्रीज हो जाएगा। तो काजू को भी जब हल्का सा कलर आने लग जाए तब हम इसमें ऐड कर देते हैं किशमिश और सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम हमें लो ही रखना है क्योंकि ड्राई फ्रूट्स को रोस्ट होने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता, लगभग आधे से एक मिनट में हमारे ड्राई फ्रूट्स रोस्ट हो जाएंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पिस्ता और इसे भी लगभग आधे से एक मिनट के लिए रोस्ट कर लेते हैं। सारे ड्राई फ्रूट्स जब अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए, हल्का सा कलर इसे आ जाए, तब हम इसमें ऐड करेंगे वन टेबलस्पून सौंफ। सौंफ का फ्लेवर meethe chawal में बहुत अच्छा लगता है, बट आपको अगर इसका टेस्ट ना पसंद हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। चावल भी हमारे सारे अच्छी तरह से ठंडे हो चुके हैं। अब हम चावल को कढ़ाई में ऐड कर देते हैं। देखिए कितने बढ़िया से खुले खुले हमारे चावल है और एक एक दाना अलग अलग बना है। बस चावल को पकाते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि चावल हमारे सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही पकने चाहिए। अगर चावल ज़्यादा पक गए तो फिर वो गल जाएंगे। तो सारे चावल हम अच्छी तरह से घी के साथ में मिक्स कर देंगे और बहुत ही हल्के हाथों से हमें ये काम करना है ताकि चावल टूटे ना। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी केसर वाला दूध। इससे चावल में कलर तो अच्छा आएगा ही और दूध के इस्तेमाल से चावल टेस्ट में भी बहुत बढ़िया लगेंगे। साथ ही में हम इसमें इस्तेमाल करेंगे एक कटोरी चीनी। लगभग जितने चावल हमने इस्तेमाल किए हैं उतने ही चीनी का हमें यहाँ पे इस्तेमाल करना है, बट आप अपने टेस्ट के अनुसार चीनी को थोड़ा कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसे हल्के हाथों से मिक्स करना है और गैस का फ्लेम अब हम करेंगे हाई, और हाई फ्लेम पे हमें चावल को चीनी और दूध के साथ में पकने देना है। क्योंकि हमने चावल को सिर्फ फिफ्टी परसेंट पकाया है तो फिफ्टी परसेंट चावल हमें दूध और चीनी के साथ में पकने देना है। गैस का फ्लेम हमें रखना है मीडियम टू हाई के बीच में और इसे खुले में ही पकने देना है।
दूध और चीनी जब तक चावल के अंदर अच्छी तरह से सोख नहीं हो जाते तब तक हमें इसे मीडियम टू हाई के बीच में ही पकाना है। बट जैसे कि कोई चावल पकने में ज़्यादा टाइम लेता है और कोई चावल जल्दी पक जाता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमें गैस का फ्लेम सेट करना है। अगर चावल दूध और चीनी को जल्दी सोख कर लेता है तो गैस का फ्लेम आप मीडियम कर दीजिए, वरना इसे हाई फ्लेम पे पकने दीजिए। तो देखिए सारा दूध और चीनी अच्छी तरह से सोख हो चुका है और हल्का हल्का सा मॉइस्चर इसमें है। तो इस स्टेज पे आप इसे ढक्कन लगा दीजिए और ढक्कन लगा के इसे पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने दीजिए। लगभग पाँच मिनट बाद मैं इसे खोल के चेक कर रही हूँ तो देखिए सारा दूध और चीनी बहुत अच्छी तरह से सोख हो चुका है। तो अब इस स्टेज पे हम इसे एक बार मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और गैस का फ्लेम बंद करने के बाद में हमें इसे फिर से ढक्कन दे के दो से तीन मिनट के लिए एज it is रख देना है। गैस बंद करने के बाद में हमने इसे ढक्कन दे के थोड़ी देर रख दिया था, इसकी वजह से चावल बहुत अच्छी तरह से फूल जाता है। तो ये स्टेप आप ज़रूर कीजिएगा। और देखिए चावल कितने बढ़िया से एक एक दाना खुला खुला बना है और चीनी और दूध को बहुत अच्छी तरह से सोक कर लिया है। Basant Panchami special खिले खिले meethe chawal बनके हमारे बिल्कुल रेडी है। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। बिना चाशनी का इस्तेमाल किए meethe chawal हम बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इसे बनाने के सारे टिप्स आज के वीडियो में आज हमने देखे हैं। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आपको आज की ये मेरी रेसिपी पसंद आई तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल से जुड़े रहने के लिए उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं नए वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। आपका ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।